नमस्कार, welcome to world affairs, मैं हूं prashant dhawan. नाउ पिछले आप अगर 40 साल में देखें तो किसी भी चाइनीज प्रेसिडेंट ने तिब्बत का वो हिस्सा विजिट नहीं किया जहां से इंडियन बॉर्डर स्टार्ट होती है। ये जो स्टेटस था ये फाइनली तोड़ा है शी जिनपिंग ने। हाल ही में शी जिनपिंग ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट करी है very near the Arunachal Pradesh border, और इसको कहा जा रहा है द Dalai Lama impact. ये जो पूरी विजिट थी इसमें एक्चुअली पहली बात तो आपको ये जानना होगा कि ये विजिट प्लान नहीं थी। ये ज़्यादातर शी जिनपिंग जहाँ भी जाते हैं इनसाइड China ये विजिट अनाउंस करते हैं 4-5 महीने पहले। इस केस में ये एक कम्प्लीटली सरप्राइज विजिट थी। इन्होंने यहाँ पे तिब्बत के जो स्पिरिचुअल लीडर्स हैं इनसे बातचीत करी और तिब्बत के जो लोग हैं इनसे इंटरेक्ट करने की कोशिश करी, और साफ साफ यहाँ पे लग रहा था कि शी जिनपिंग ये कोशिश कर रहे थे कि दलाई लामा को हाल ही में जो भारत सरकार ने अचानक से कई सालों के बाद याद किया है, इनको विश किया है इनके बर्थडे पर, इसका इम्पैक्ट तिब्बत पर दिखाई देना ना स्टार्ट हो जाए। China इस बात को लेकर बहुत नर्वस है कि इंडिया तिब्बत का कार्ड प्ले कर सकता है अगेंस्ट China, इसलिए कई सालों में पहली बार एक चाइनीज प्रेसिडेंट ने फाइनली विजिट किया है तिब्बतियन बॉर्डर विद इंडिया। और यहाँ पे आप देख पाओगे, ये आपको दिख रहा होगा एक शहर है तिब्बत का न्यंगची के नाम से। ये रिसेंटली शहर न्यूज में भी था क्योंकि China ने यहाँ से एक बुलेट ट्रेन गुजार दी है very near the Indian border. तो इस टाउन को जो बिल्कुल आप कहोगे कुछ ही किलोमीटर दूर है फ्रॉम the Indian border, इसको विजिट किया है शी जिनपिंग ने। ना यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि जब इंडियन पीएम विजिट करते हैं अरुणाचल प्रदेश को तो ये बॉर्डर एरिया से थोड़ा सा दूर होता है। और इंटरेस्टिंगली जब भी इंडियन पीएम अरुणाचल प्रदेश में जाते हैं तो China की तरफ से काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट आता है। इंडिया ऑब्वियसली उस प्रोटेस्ट को रिजेक्ट कर देता है। और जो शी जिनपिंग की विजिट है टू the Indian border, ये दिखाने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि अरुणाचल प्रदेश अपना स्टेटहुड डे कब सेलिब्रेट करता है, और आप ये भी आंसर कर सकते हैं कि किस स्टेट के साथ सेलिब्रेट करता है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, फरवरी 20, जनवरी 7, मार्च 3 या फिर दिसंबर 30। कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। सो, यहाँ पे आप देख पाओगे ग्लोबल टाइम्स ने ये वीडियो पब्लिश करी है और यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि जो इन्होंने वर्ड यूज किए हैं कि शी जिनपिंग ने यहाँ पर इंस्पेक्ट किया है work related to ethnic and religious affairs. ज़्यादातर क्या है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China खुद को रिलीजियस अफेयर्स से काफ़ी दूर रखती है, मगर इनको आज के समय ये पता है कि दलाई लामा ने अगर एक बार ये बोलना स्टार्ट कर दिया कि तिब्बत में फिर से इंडिपेंडेंस मूवमेंट स्टार्ट करनी होगी, अगर इंडिया ने यहाँ पर जेन्युइनली तिब्बत कार्ड प्ले कर लिया तो China के लिए बहुत बड़ा एक हेडेक स्टार्ट हो जाएगा। तो China देखो यहाँ पे दो चीज़ करने की कोशिश कर रहा है। जो अगले दलाई लामा होंगे वो China चाहता है कि उनका जन्म तिब्बत में हो जो China कंट्रोल करता है, और दलाई लामा वही चुने जाएं जो communist party of China approve करती है। उससे ये होगा कि तिब्बतियन बुद्धिज्म में जो सबसे इंपॉर्टेंट फिगर है वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China के अंडर होगी, और इससे तिब्बत की आज़ादी क्या कोई भी पॉसिबिलिटी इन the future बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे आपने देखा होगा कि शी जिनपिंग ने अचानक से ये विजिट करी है after PM Modi congratulated Dalai Lama on his birthday. और वैसे ये मैं देख के काफ़ी इंटरेस्टेड हूँ कि जिस तरीके से किम जोंग उन का स्वागत होता है, लोग तालियां बजा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कैसे फोर्स है, I mean कोई I mean कोई इतना उछल उछल के कोई ताली नहीं बजाएगा शी जिनपिंग को देख के कि वाह शी जिनपिंग, I mean साफ लग रहा है सब कुछ स्टेज्ड है। बट uh, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है देखना कि जिस तरीके से नॉर्थ कोरिया में you know इस टाइप का प्रोपेगेंडा होता है, China में भी ऑलमोस्ट सेम टाइप का ये प्रोपेगेंडा पोर्ट्रे कर रहे हैं फ्रॉम तिब्बत। और ये जो विजुअल्स हैं ये पूरे तिब्बत में ये दिखाएंगे और यहाँ पर मैसेज ये है जो आम इंसान है ये चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को कंप्लीटली सपोर्ट करता है। नाउ एक नोटिस करने वाली बात यहाँ पर यह है कि जब शी जिनपिंग विजिट पे थे इन तिब्बत तो अचानक से China की जो आर्मी है स्पेशली नियर उत्तराखंड और लद्दाख, ये हलचल में आ गई। ऑफ कोर्स इंडियन आर्मी यहाँ पर कम्प्लीटली रेडी थी, तो यहाँ पर China कुछ अग्रेशन ऑब्वियसली कर नहीं सकता था क्योंकि उनको बराबर यहाँ पे जवाब मिलता। मगर शी जिनपिंग ने अपनी विजिट में एक मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक मैसेज सेंड किया है। इन्होंने यहाँ पर इंस्पेक्ट किया इनकी न्यूली बिल्ट बुलेट ट्रेन को। आपको याद होगा कि हाल ही में China ने, अब यहाँ पे आप अगर देखोगे ये भूटान है, ये अरुणाचल प्रदेश है, ये यहाँ पे Lhasa the capital of Tibet, और ये यहाँ पे न्यांगची। न्यांगची में जो रिसेंटली बुलेट ट्रेन बिल्ड हुई है उसको भी इन्होंने यहाँ पे इंस्पेक्ट किया है और ये कहा है कि ये बुलेट ट्रेन China की सिक्योरिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बिल्कुल मैं कहूँगा है भी, आपके पास अगर एक बुलेट ट्रेन है अपनी एनिमी की बॉर्डर पे जिसकी स्पीड है 160 किलोमीटर्स पर आवर, हिंदुस्तान में आज तक हमने कहीं भी बुलेट ट्रेन नहीं बनाई। कितनी सैड बात है। हमारे बड़े बड़े जो शहर हैं वो भी आज के समय बुलेट ट्रेन से कनेक्टेड नहीं है और ये लोग बॉर्डर तक बुलेट ट्रेन लेके आ गए हैं, तो इससे एक ह्यूज एडवांटेज मिलता है China को। China ने रिसेंटली बहुत सारी मिलिट्री ड्रिल्स भी करी है जिसमें उन्होंने प्रैक्टिस किया है कि वॉर टाइम में किस तरीके से ये एक पैसेंजर बुलेट ट्रेन को एक मिलिट्री यूज बुलेट ट्रेन में कन्वर्ट कर सकते हैं और हज़ारों की संख्या में सोल्जर्स डिप्लॉय कर सकते हैं नियर द इंडियन बॉर्डर अगर कल को इनको नीड महसूस हुई। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं यही मेंशन कर दूं बाय द वे कि China ने हाल ही में दुनिया के सामने रिवील करी है दुनिया की फास्टेस्ट बुलेट ट्रेन, इसका नाम है मैगलेव। और China ने यह कहा है कि इसकी speed up to 600 kilometres an hour तक पहुंच सकती है और China दुनिया भर में इसको काफी प्रमोट कर रहा है। ये कोशिश कर रहे हैं आज के समय कि यूरोपियन कंट्रीज इस बुलेट ट्रेन का ऑर्डर दे चाइनीज कंपनीज को। तो ये bullet train all together different है। जिस बुलेट ट्रेन की हम बात कर रहे हैं it is near the Indian border. तो देखिए इस विजिट का रिस्पॉन्स इंडिया की तरफ से भी होना चाहिए। I think आने वाले कुछ महीनों में पीएम मोदी भी आपको विजिट करते हुए दिखेंगे इन अरुणाचल प्रदेश। हो सकता है कि आने वाले कुछ महीनों में या फिर अगले साल की शुरुआत में, मगर डेफिनेटली इंडियन पीएम भी यहाँ पर विजिट करेंगे इन अरुणाचल प्रदेश। मेरा यहाँ पर यह मानना है कि इंडिया के लिए एक बहुत ही बोल्ड मूव होगा अगर हम दलाई लामा को भेजते हैं अरुणाचल प्रदेश में। हालांकि इसमें एक रिस्क भी है। आखिरी बार जब हमने दलाई लामा को अलाउ किया था कि ये जा सकते हैं अरुणाचल प्रदेश में, उसके बाद हो गया था दोकलाम स्टैंड ऑफ जो कई महीनों तक लास्ट किया था। मगर आज के समय हम ऑलरेडी एक स्टैंड ऑफ में हैं, चाइनीज मिलिट्री इंडियन मिलिट्री आपस में वैसी आमने सामने खड़ी है। तो I think अब टाइम आ चुका है कि दलाई लामा को हम यहाँ पे भेजें अरुणाचल प्रदेश में और इनकी विजिट का एक बहुत बड़ा इंपैक्ट आप देखोगे पूरे तिब्बत में। दलाई लामा आज भी मैं कहूँगा सेंट्रल फिगर है इन तिब्बतियन बुद्धिज्म।
चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को संभालना मुश्किल हो जाएगा तिब्बत को, एक बार दलाई लामा का इन्फ्लुएंस प्रॉपरली तिब्बत में दिखने लग गया फिर से। सो यहाँ पे मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन कि आपके हिसाब से क्या आप मानते हैं कि इंडिया को फिर से 2017 की तरह दलाई लामा की एक विजिट करानी चाहिए अरुणाचल प्रदेश में, या फिर आप मानते हैं कि नहीं, अब देखिए स्टैंड ऑफ खत्म होने की खबरें आ रही हैं, हो सकता है कि स्टैंड ऑफ खत्म हो जाए इवेंचुअली, तो बिना बात पर China को प्रवोक करने की यहाँ पे कोई सेंस बनती नहीं है। विंटर्स वैसे ही आ रही हैं, जब विंटर्स आएंगी तो सोल्जर्स वैसे ही काफ़ी हद तक डिसएंगेज कर लेते हैं, तो अभी के लिए लेट्स नॉट प्रवोक China. तो आप लिख सकते हैं इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I am sure all of us would like to read your comment. और क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं कि अरुणाचल प्रदेश अपना स्टेटहुड डे कब सेलिब्रेट करता है, तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन ए। और किस स्टेट के साथ शेयर करता है अरुणाचल प्रदेश अपना स्टेटहुड डे, तो इसका आंसर है मिजोरम। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश दोनों का स्टेटहुड डे एक साथ आता है ऑन ट्वेंटी फरवरी। दोनों को स्टेटहुड मिला था in 1987 following the fifty third amendment of the Indian constitution. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.